नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि आगामी चुनाव को लेकर बड़े-बड़े बयानबाजी और सीटों के बंटवारे को लेकर आए दिन विवाद का कारण तो बना ही रह रहा है। इस दौरान झारखंड वो जगह, वो क्षेत्र और वो राज्य बना जहां सबसे ज्यादा हर एक पार्टी की तरफ से दावेदारी देखी गई। इस दौरान अब बता दें कि सीटों का बंटवारा का लिस्ट जारी हो चुका है और ये लिस्ट खुद झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन जी ने किया है कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही है। और इसे लेकर कहा जाए तो केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान सबसे घिरे नजर आते हैं। आज तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी विकास इस वक्त मौजूद है। विकास, झारखंड जहां से हर एक पार्टी, हर एक नेता और कहा जाए तो हर एक, अ, युवा नेता, सबसे बात की जाए केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान की, जो आए दिन दावेदारी ठोकते रहे। कहा जाए तो झारखंड में जो माहौल बना चुनावों को लेकर वो काफी आतंकी माहौल रहा, जिस तरह से विवादों का भी कारण बना, लेकिन सीट बंटवारे को लेकर बड़ी बातें होती रही। इस दौरान जो लिस्ट जारी हुआ है उसमें किसको कितनी सीटें मिलेगी, इस पर आज हम चर्चा करने के लिए आप भी इस वक्त मौजूद है। तो आप बताइए हमारी जनता को कि झारखंड की जो सीटों का बंटवारों का लिस्ट आया है वो किस तरह से है।
देखिए, झारखंड में सीट बंटवारे का लिस्ट आया और लिस्ट बीजेपी के कद्दावर नेता ने जारी कर दिया, लेकिन उसके बाद बिहार में खेला होना शुरू हो गया।
जी बिल्कुल।
बिहार में खेला होना इसलिए शुरू हुआ क्योंकि वो चिराग पासवान जो लगातार झारखंड में ताल ठोक रहे थे, उन्हें शून्य पर आउट कर दिया गया है।
जी
अब उन्हें सीट दी जाएगी नहीं दी जाएगी, चिराग पासवान का झारखंड में क्या होगा भविष्य, इस पर खतरे की घंटी इस वक्त एनडीए की तरफ से बज रही है।
बिल्कुल विकास जी,
और अब बिहार सरकार पर भी अगर हम बोले तो खतरे की घंटी बज चुकी है। हालांकि झारखंड में नीतीश कुमार को दो सीट देकर बीजेपी मना तो ली है, लेकिन चिराग पासवान और चिराग पासवान के साथ जीतन राम मांझी के पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या वो सपोर्ट करेंगे बिहार में अब केंद्रीय का, और क्या कारण, क्या कदम उठाएंगे। हम आज ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि देखिए, झारखंड में चुनाव लड़ने का मांझी का भी फैसला था, चिराग पासवान का भी फैसला था, और ये दोनों नेता झारखंड में लगातार विजिट भी कर रहे थे।
जी बिल्कुल
सबसे अगर ज्यादा वहां पर चिराग पासवान पहुंचे और चिराग पासवान ने ऐलान किया कि कम से कम हम 15 से 20 सीटों पर यहां चुनाव लड़ेंगे।
बिल्कुल विकास जी
लेकिन इस वक्त जो स्थिति बनी हुई है एनडीए की झारखंड में, वो चिराग पासवान के लिए बेहद खतरे की घंटी और बिहार सरकार के लिए भी कि क्या दो सीट पर नीतीश कुमार मान जाएंगे। और नीतीश कुमार अगर नाराज होते हैं, अगर नीतीश कुमार दो सीटों पर संतोष नहीं करते हैं, तो क्या बिहार सरकार पर खतरे की घंटी आ जाएगी?
जी।
तो इन तमाम मुद्दों पर आज हम बात करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
उससे पहले हम आपको बता दें कि झारखंड में कितने सीटें हैं और किसे कितनी सीट मिल रही है। तो देखिए, झारखंड की अगर हम सीटों की बात करें तो इक्यासी सीट जो है विधानसभा का वो झारखंड में पड़ती है, जिसमें नीतीश कुमार को दो सीटों पर रखा गया है।
जी
यानी कि जो बिहार में सबसे बड़ा पार्टी है इस वक्त नीतीश कुमार, उन्हें दो सीटों पर रखा गया है। और यही सवाल उठ रहे हैं कि अगर नीतीश कुमार दो सीटों पर नहीं मानते हैं तो क्या इसका असर बिहार में भी होगा? क्या बिहार में सरकार गिर जाएगी? क्या नीतीश कुमार को मना के रख पाएगी बीजेपी अपने पास?
देखिए विकास जी, रहा बात बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, तो जब भी वो नाराज होते हैं तो किस तरह होते हैं ये सभी को पता है।
बिल्कुल।
और रहा बात जिस तरह से झारखंड में आए दिन चिराग पासवान का दौरा हुआ, वहां के लोगों के बीच उन्होंने बड़ी बातें भी कह दी, स्वर्गीय रामविलास पासवान तक की सपने को पूरा करने की बातें कही। लेकिन जहां से बीजेपी अगर उन्हें एक भी सीट नहीं देती है तो चिराग पासवान के लिए ये काफी शर्मनाक भी हो सकता है और हो सकता है कि चिराग पासवान फिर से बीजेपी से नाराज चलने लगे, क्योंकि आए दिनों चिराग पासवान के साथ जैसा हुआ, बीजेपी से नाराज हुए चिराग पासवान, कई बयानबाजियां हुई, विवादों के कारण भी बने। लेकिन फिर से अब झारखंड चुनाव को जहां चिराग पासवान दावेदारी ठोकते रहे, वहां से अगर उन्हें सीट नहीं मिलता है तो हो सकता है कि अब बिहार में केंद्र सरकार की जो वैल्यू होती है, प्रतिष्ठा होती है, वो धीरे धीरे कम हो जाए, क्योंकि यहाँ बिहार में दो चेहरे सबसे ज्यादा महत्व रखते हैं, एक बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और दूसरे चिराग पासवान। और इस वक्त खासकर चिराग पासवान भी उतनी दावेदारी और उतनी ही मजबूती के साथ है जिस तरह से बिहार के मुख्यमंत्री रहा करते हैं। लेकिन जहां बात आती है नीतीश कुमार की, उनको दो सीटें झारखंड में मिलने का ऐसा जो बात निकलकर सामने आ रहा है, हो सकता है कि नीतीश कुमार इस दो सीटों पर भी अपनी दावेदारी ठोक सके। लेकिन रहा बात चिराग पासवान का, उन्हें एक भी सीट कहा जाए तो काफी उत्साह और काफी कहा जाए तो मजबूती के साथ देखने को नहीं मिल रहा है। चिराग पासवान के खेमे में जीरो अभी सीटें ही दर्ज होती है।
बिल्कुल। देखिए, और वहीं पे बीजेपी सबसे ज्यादा सीट अपने पास रख रही है।
जी जी।
बीजेपी सबसे ज्यादा सीट अपने पास झारखंड में रख रही है और बीजेपी सबसे ज्यादा सीट पर चुनाव भी लड़ने जा रही है। तो आजू जो वहां पर एनडीए गठबंधन का हिस्सा है, उन्हें भी 10 से 11 सीट पर ही रखा जा रहा है।
जी
10 से 11 सीट उन्हें दी जा रही है, जबकि उनका भी मांग था कि 15 से 20 सीट हमें दी जाए, लेकिन उन्हें भी 10 से 11 सीट पर रखकर बीजेपी इस वक्त सबसे ज्यादा सीट अपने पास रख रही है।
बीस सीटें, बिल्कुल विकास जी,
अगर हम बीजेपी की बात करें तो सीधा-सीधा यहां पर 67 से 68 सीट ऐसे हैं।
यानी सड़सठ अड़सठ सीटों पर बीजेपी अपनी दावेदारी खेल रही है।
बिल्कुल।
आखिरकार लेकिन विकास जी, बीजेपी इतने सीटों को अपने खेमे में ही क्यों रख रही है? क्योंकि और भी पार्टी है और भी नेताएं हैं जो कहीं ना कहीं झारखंड के विकास में अपना योगदान देना चाहते हैं। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ऐसे कईयों बार बोल दिए, आपने जिक्र किया जीतन राम मांझी भी झारखंड की जनता के लिए उतरना चाहते, लेकिन भाजपा इस बार अपने पाले में काफी ज्यादा सीटें रख रही है।
देखिए, भाजपा को ये लग रहा है झारखंड में कि जिस तरीके से अभी हेमंत सोरेन का मामले निकलकर सामने आए, उन्हें जेल जाना पड़ा, सरकार गिरते गिरते बची, फिर वहाँ के तमाम विधायकों को छत्तीसगढ़ में शिफ्ट करना पड़ा था।
जी।
ये सब कुछ को देखते हुए बीजेपी को ये ये लग रहा है कि अगर ज़्यादा सीट पर हम लड़ेंगे तो झारखंड में चुनाव जीत जाएंगे, झारखंड में हमारी सरकार बन जाएगी।
जी।
और यही कारण है कि झारखंड में इस वक्त बीजेपी सबसे ज़्यादा अपने पास सीट रख रही है। लेकिन नीतीश कुमार का इतना बड़ा जनाधार बिहार में और झारखंड में, इतना बड़ा जनाधार के बाद अगर नीतीश कुमार की पार्टी को बीजेपी सिर्फ झारखंड में दो सीट दे रही है तो चिराग पासवान का जनाधार तो वहां है ही नहीं।
जी। बिल्कुल।
चिराग पासवान का जनाधार सिर्फ एक विधानसभा क्षेत्र में दिखता है जो बिहार से सटा हुआ है।
जी।
तो वैसे में चिराग पासवान पर इस वक्त खतरे की घंटी है, सस्पेंस में रखा गया है उनकी पार्टी को। और जो खबरें निकलकर सामने आ रही है कि चिराग पासवान को शायद कहीं एक सीट मिल जाए जहां पर उनका थोड़ा बहुत जनाधार है, जहां से वो पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं लेकिन जीत हासिल नहीं कर सके हैं।
जी।
वैसे में चिराग पासवान को दो तीन दिन के अंदर कहे, चार दिनों के अंदर कहे तो एक सीट दिया जा सकता है। लेकिन जो चिराग पासवान ताल ठोक रहे थे कि कम से कम बारह सीट से पंद्रह सीट, तो ऐसा कुछ झारखंड में होने नहीं जा रहा है चिराग पासवान के लिए।
बारह सीटों से जी नहीं हो रहा है।
हाँ, चिराग पासवान अगर अकेले अपने दम पर एनडीए से बाहर हटकर अगर चुनाव लड़ते हैं तो कितने भी सीट पर अपने उम्मीदवार को उतार दे, ये अलग फैसला होता है।
बिल्कुल विकास जी।
लेकिन अगर ऐसा होगा तो इससे बीजेपी नाराज होगी, नीतीश कुमार नाराज होंगे।
जी।
नीतीश कुमार इस वक्त चिराग पासवान से ऐसे ही नाराज चल रहे हैं, बीजेपी ऐसे ही नाराज चल रही है।
नाराज चल रहे हैं,
तो उसके बाद अगर ऐसा कुछ चिराग पासवान कदम उठाते हैं तो उसका खामियाजा भी चिराग पासवान को भुगतने को पड़ेगा।
भुगतना पड़ेगा। बिल्कुल। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि जो सीटों का बंटवारा हुआ है उसमें आजसू पार्टी को कम से कम 10 से 11 सीटों तक की बातें आई है, नीतीश कुमार को दो सीटें और वहीं भाजपा अपने खेमे में सड़सठ से अड़सठ सीटें रखी है। लेकिन रहा बात केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान का, उनको एक सीट भी मिलना काफी बड़ी बात हो जाती है। लेकिन अब रहा बात चिराग पासवान क्या कुछ कदम उठाएंगे, क्योंकि झारखंड से जो दावेदारी और जो जिस मजबूती के साथ चिराग पासवान बोलने का कार्य किए, इससे साफ जाहिर होता है कि चिराग पासवान निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन साफ तौर पे जाहिर होगा कि चिराग पासवान को खेमे में क्या बीजेपी वाकई एक सीट ही देगी या फिर बीजेपी के साथ चिराग पासवान की अनबने फिर से बढ़ जाएगी। अब देखने वाली बात हो जाएगी। तब तक के लिए आप यूं ही बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।